So hello guys, welcome back to my YouTube channel Knots Rider. और गाइज बहुत दिनों से चैनल पे कोई वीडियो नहीं आई, तो मैंने सोचा भाई एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए शूट कर देता हूँ, जो है upcoming bikes की बेस्ड पे, मतलब कि इंडिया में कुछ यामाहा की बाइकें लॉन्च होने वाली हैं, तो उसी बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्टिंग करते हैं भाई Yamaha XSR 155 की। Yamaha XSR 155 India में बहुत जल्दी लॉन्च होने वाली है। XSR 155 जो है वो एक रिट्रो क्लासिक बाइक है, लेकिन टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की अगर इसकी बात की जाए तो ये काफ़ी सिमिलर है MT 15 से। मतलब कि MT 15 का जो इंजन है और XSR 155 का जो इंजन है वो सेम कैटेगरी का आता है, सेम पावर पे सेम टॉर्क पे आपको ये इंजन ट्यून्ड मिलेगा। आप ये कह सकते हो कि भाई MT 15 का जो इंजन है एक रिट्रो क्लासिक बाइक के अंदर लगा दिया गया है। ये बाइक अभी आउट ऑफ इंडिया यूज़ हो रही है, जैसे थाईलैंड हो गया, इंडोनेशिया हो गया, मलेशिया हो गया, बाहर के देशों में ये बाइक यूज़ हो रही है, लेकिन बहुत जल्दी भाई इंडिया में भी लॉन्च होने वाली है। सो गाइज इस बाइक का जो प्राइस है वो लगभग होगा एक लाख छत्तीस हज़ार रुपये से लेके एक लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास। लेकिन भाई अगर यामाहा की बाइकों को अदर बाइक्स कंपनियों से कंपेयर किया जाए तो यामाहा की जो बाइक्स होती हैं भाई वो काफ़ी रिफाइंड होती हैं। हालांकि इसके कंपटीशन में कई बाइकें आती हैं भाई, जैसे टी वी एस रोनिन हो गई है, MT 15 हो गई, FZ 15 हो गई, R 15 हो गई, और भी भाई बहुत सारी बाइक्स हैं 150 सीसी कैटेगरी की जो इसी कैटेगरी में आती हैं। तो देखते हैं भाई Yamaha XSR 155 कितनी जगह बना पाती है मार्केट के अंदर। इसकी जो एक्सपेक्टेड डेट है लॉन्च होने की वो है भाई दिसंबर 2022 में, दिसंबर 2022 में हो सकता है ये बाइक यामाहा लॉन्च कर दें। XSR 155 आपको USD fork में देखने को मिलेगी, क्योंकि अब तो सारा USD fork setup ही आ रहा है इंडिया के अंदर। पहले टेलीस्कोपिक आता था, बट अभी स्टार्टिंग कर दी है USD fork की यामाहा ने भी। तो बहुत सारी बाइक्स जो हैं वो USD fork setup पे आ रही हैं इस कंपनी की, तो हो सकता है XSR 155 भी USD fork setup पे ही आए। इंजन की अगर बात की जाए गाइस तो वही 155 सीसी का सिंगल सिलेंडर आपको इसमें इंजन मिलेगा, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 19 bhp 14.7 Nm के टॉर्क के साथ, और 6 स्पीड का इसमें आपको गियर बॉक्स मिलेगा असिस्टेंट स्लीपर क्लच के साथ। सीट काफ़ी ब्रॉड मिल जाएगी और जो लुक्स है वो रिट्रो क्लासिक टाइप आपको इसकी लुक्स देखने को मिलेगी। डुअल चैनल हो सकता है ABS में मिल जाए। सो गाइस अब बात करते हैं यामाहा की नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नेक्स्ट बाइक है यामाहा की FZ 15 version 4। ये भी इंडिया में बहुत जल्दी लॉन्च होने वाली है। यामाहा ने काफ़ी अपग्रेडेशन किए हैं इस बाइक में, जिसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहले वाली जो FZ 15 थी उसके अंदर आपको गियर पोजिशनिंग इंडिकेटर नहीं मिलता था। अभी वाली जो FZ 15 है इसमें आपको गियर पोजिशनिंग इंडिकेटर मिलेगा। उसके साथ साथ भाई एक फुल्ली LED हेडलैम्प और टेल लैम्प भी मिलेगा। आगे से डिज़ाइन थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है FZ 15 का। जो इंडिकेटर हैं वो अभी भी आपको बल्ब में ही मिलेंगे, LED में नहीं मिलेंगे। यामाहा कॉस्ट कटिंग बहुत ज़्यादा करता है, तो भाई इस चक्कर में हो सकता है ये LED इंडिकेटर ना ही दे।
बाकी हेडलाइट और टेल लैम्प की बात करें तो भाई वो आपको एलईडी सेटअप में ही मिलेगा। इसके इंजन की बात करें गाइस तो इसका इंजन वही है 149 सीसी का सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड, जो कि मैक्सिमम पावर जनरेट करता है 12.4 bhp 7500 RPM पे, मतलब कि साढ़े बारह बी एच पी के आसपास इसकी आउटपुट है साढ़े सात हज़ार आर पी एम पे। और अगर इसके मैक्सिमम टॉर्क की बात की जाए तो 12.4 न्यूटन मीटर का इसमें आपको टॉर्क मिलेगा 6000 आरपीएम पे। फाइव स्पीड इसमें आपको ट्रांसमिशन मिलेंगे, सिक्स स्पीड ट्रांसमिशन अभी भी नहीं मिल पाएगा इस बाइक में आपको। और फ्यूल इंजेक्टेड इसका इंजन है। ये बाइक भाई आउट ऑफ इंडिया लॉन्च हो चुकी है। 11.9 लीटर का आपको इसमें फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा और जो फ्रंट सस्पेंशन है वो आपको टेलीस्कोपिक देखने को मिलेंगे। रियर वाले जो सस्पेंशन है वो आपको मोनोशॉक में ही मिलेगा। और ब्रेक सिस्टम की बात की जाए तो हो सकता है इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस भी देखने को मिल जाए। वैसे तो यामाहा की जो 150 सीसी की बाइक्स आती हैं उसमें आपको सब में ही सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिलता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वो आपको एफ जी टू फाइव की तरह देखने को मिलेगा। थोड़ा सा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को अपग्रेड किया है यामाहा ने। एफ जी टू फाइव में जो आपको देखने को मिलता था वैसा ही इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको F Z one five version four के अंदर भी देखने को मिलेगा। अगर इसके प्राइस की बात की जाए तो 1.13 लाख एक्स शोरूम दिल्ली इस बाइक का प्राइस होने वाला है। एक लाख तेरह हज़ार रुपये के आसपास इसका प्राइस आपको देखने को मिलेगा। बाकी ऑन रोड प्राइस के लिए जब बाइक लॉन्च हो जाएगी तो आप डीलर से कंफर्म कर सकते हैं कि भाई इसका ऑन रोड प्राइस कितना है। इसके राइवल्स में काफ़ी बाइक्स आती हैं भाई, जैसे कि एम टी वन फाइव हो गई यामाहा की खुद की, और हीरो एक्सट्रीम वन सिक्सटी हो गई, सुजुकी जिक्सर हो गई, और भाई टी वी एस की अपाचे R T R four V हो गई। उसके बाद पल्सर एन सिक्सटी आती है जो इसके कंपटीशन में है। तो ये सारी बाइक्स हैं जो इसके राइवल्स में आती हैं। तो देखते हैं भाई ये जो बाइक है एफ जी वर्जन फोर ये अपनी जगह बना पाती है इंडियन मार्केट में या नहीं। सो गाइस अगर नेक्स्ट बाइक की बात की जाए तो वो है Yamaha Y Z F R three. ये एक मोस्ट अवेटेड बाइक है जिसका काफ़ी टाइम से लोग वेट कर रहे हैं इंडिया के अंदर कि यामाहा इसको जल्दी से इंडिया में लॉन्च करे। तो ये जो बाइक है भाई दिवाली के आसपास इंडिया में लॉन्च होने वाली है, ऐसा बहुत सारी साइट्स ने मेंशन कर रखा है। अब देखना यह है कि भाई ये दिवाली पे लॉन्च होती है या नहीं होती है। सो गाइस पहले वाली आर थ्री से इस वाली आर थ्री को कंपेयर किया जाए तो ये वाली जो आर थ्री है इसके अंदर काफ़ी इम्प्लीमेंट्स किया है यामाहा ने। पहले वाली जो आर थ्री थी उसके अंदर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता था, लेकिन ये वाली जो आर थ्री है इसमें आपको यू एस डी फोर्क देखने को मिलेगा। फ्रंट लुक्स है वो भी थोड़ी सी चेंज मिलेगी। बट यहाँ मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूँ तो भाई मेरे को जो ओल्ड वाली आर थ्री है उसकी लुक्स ज़्यादा पसंद है। और भाई ये वाली आर थ्री के अंदर आपको डिजिटल कंसोल देखने को मिल जाएगा और फ्रंट लुक्स थोड़ी सी चेंज देखने को मिल जाएगी। आगे आपको आर सिक्स वाली लुक्स देखने को मिलेगी, आर सेवन, आर थ्री जो आर वन फाइव में आती है वैसी सी लुक्स देखने को मिलेगी।
फ्रंट से बिल्कुल ओल्ड वाली जो आर थ्री है उससे इसको बिल्कुल चेंज कर दिया गया है। बाकी गाइस अगर टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की बात की जाए तो इसमें आपको वही थ्री टू वन सीसी का डुअल सिलेंडर इंजन देखने को मिलेगा, जिसकी मैक्सिमम पावर है भाई फोर्टी वन बी के आसपास ten thousand seven fifty R P M पे, और मैक्सिमम टॉर्क है इसका twenty nine point six newton metre nine thousand R P M पे। बी एस सिक्स इमिशंस पे ये बाइक लॉन्च होगी इंडिया के अंदर। इमिशंस की वजह से ये बाइक डिसकंटिन्यू करी थी इंडिया में। फोर्टीन लीटर का आपको इसमें फ्यूल टैंक देखने को मिल जाएगा, जिसकी रिजर्व कैपेसिटी है टू पॉइंट फोर लीटर। और टॉप स्पीड की अगर इसकी बाइक की बात की जाए तो 188 किलोमीटर पर आवर की इसमें टॉप स्पीड है। डुअल चैनल एबीएस इसमें आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन जो इसके ब्रेक सिस्टम है वो सिर्फ आपको टू पिस्टन कैलिपर से मिलेंगे। ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो 160 सिक्सटी एम एम का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा। और भाई अगर कर्व वेट की बात की जाए तो 169 केजी का इसमें आपको वेट मिलेगा। पहले वाली जो आर थ्री थी वो इससे काफ़ी हैवी थी, ये छः या सात किलो लाइटर है। फ्रंट में आपको यूएसडी फोर्क देखने को मिलेंगे, रियर में आपको वही मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। पहले वाली जो आर थ्री थी उसमें आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता था, लेकिन ये वाली जो आर थ्री है इसमें आपको यूएसडी फोर्क सेटअप देखने को मिलेगा। सो गाइस अगर प्राइस की बात की जाए, यामाहा आर थ्री की जो सबसे पहले बाइक लॉन्च हुई थी वो हुई थी तीन लाख इक्यावन हज़ार रुपये एक्स शोरूम दिल्ली। और अभी ये जो वर्जन टू है ये लॉन्च होगी तो इसकी कीमत क्या होगी ये तो भाई जब ये बाइक लॉन्च हो जाएगी तब पता लगेगा, लेकिन एक्सपेक्टेड प्राइस आ रहा है वो आ रहा है तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये एक्स शोरूम दिल्ली। तो हो सकता है चार लाख पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास ऑन रोड कॉस्टिंग पड़े इस बाइक की। अब सवाल ये बनता है कि भाई चार लाख पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास भी इस बाइक की ऑन रोड कॉस्टिंग पड़ती है, तो क्या चार लाख पंद्रह हज़ार रुपये लगा के आपको एक थ्री हंड्रेड सी सी बाइक लेना बनता है? कमेंट सेक्शन में बताना गाइस कि आर थ्री अभी लेना वर्थ है या नहीं है, क्योंकि भाई अभी जब ये बाइक लॉन्च होगी तो कम से कम चार लाख प्लस इसकी कॉस्टिंग जाएगी, और चार लाख प्लस कॉस्टिंग जाएगी तो 300 सीसी की बाइक पे भाई चार लाख रुपए खर्च करना मेरे हिसाब से समझदारी नहीं बनता। हाँ, अगर यामाहा फीचर्स अपग्रेड करती है इस बाइक में, जैसे क्लच एंड असिस्ट हो गया या स्लीपर क्लच हो गया, यूएसडी फोर्क हो गया, उसके बाद भाई और भी जो नॉर्मल फीचर्स चलते हैं जैसे टीसीएस कंट्रोल वगैरह, ये सारी चीज़ें अगर यामाहा देती है तो भाई चार लाख रुपए लगाना इस बाइक पे मेरे हिसाब से वर्ती है। अदरवाइज़ मैं ये कहूँगा कि भाई चार लाख रुपए के आसपास थ्री हंड्रेड सीसी की बाइक लेना समझदारी नहीं है, क्योंकि मार्केट के अंदर और भी बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं जो चार लाख के आसपास अच्छी बाइक आपको दे सकते हैं। सो गाइस ये थी एक छोटी सी वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये थी यामाहा की upcoming bikes पे छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुदा हाफिज़।